Dear students, first of all very much good morning to all of you. जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लोगों ने प्लस टू BUSINESS STUDY में यूनिट टू स्टार्ट किया हुआ है, that is principles of management. उसमें ऑलरेडी मैं आपके पास तीन video, audio video one, two and three मैं आपके पास सेंड कर चुका हूँ, जिसमें हमने near about principles of management के, प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट का मीनिंग कर लिया है। इसके साथ हमने features of principles of management कर लिया, significance of principles of management हम कर चुके हैं। इसी के साथ मैंने आपको जो पिछली AD, audio video three A B three भेजी थी, उसमें हमने fundamental principles of management given by mister HANERY FAYOL, जिसने इन्होंने फोर्टीन प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट दिए थे, हमने वो उसमें से सेवन प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट कर लिए, कर चुके हैं। होपफुली आपको वो principles, first seven principles of management आपको समझ में आए होंगे और आपको अच्छे भी लगे होंगे। And my dear students, in this video जो हमारे पास रिमेनिंग सेवन प्रिंसिपल्स, मतलब एट टू फोर्टीन, आठ से लेकर एट टू फोर्टीन से eight to fourteen principles of management जो है वो हम इस वीडियो में इस वीडियो के अंदर करेंगे। और इसके साथ ही हमारा जो फोर्टीन प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट है जो कि मिस्टर HANERY FAYOL ने दिए थे, वो सारा हमारा कंप्लीट हो जाएगा। So my dear student, let us start the principles of management given by mister HANERY FAYOL from point number eight, मतलब एट प्रिंसिपल हम आज शुरू करेंगे, एट टू फोर्टीन तक हम आज करेंगे। So let us talk about the eighth principle of management. The eighth principle of management is centralization and decentralization. According to this principle, the superior should adopt effective centralization instead of complete decentral, uh, instead of complete centralization and complete decentralization. मैं फिर से रिपीट करता हूँ, the superior should adopt effective centralization instead of complete centralization and complete decentralization. थोड़ा सा मैं आपको इसमें क्लियर कर देता हूँ कि सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन होता क्या है। सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है जब सुपीरियर यानी ऑफिसर्स क्या हैं, अपने सारी पावर्स को अपने पास फोकस कर लेते हैं और किसी भी एम्प्लॉय को जो उसके अंडर काम करते हैं, जो उसके सबॉर्डिनेट्स हैं, उनको कोई भी आ, किसी भी तरह का डिसीजन लेने की पावर नहीं होती। उनको हर तरह का डिसीजन अपने सुपीरियर से, अपने ऑफिसर से पूछ के ही लेना पड़ता है। डिसेंट्रलाइजेशन के अंदर क्या होता है कि ऑफिसर जो है, ऑफिसर जो है अपनी पावर्स को अपने एम्प्लॉयज़ के बीच में, अपने सबॉर्डिनेट्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। ठीक है, तो इस तरह की सिचुएशन में जो उसके अंडर सबॉर्डिनेट काम कर रहे हैं उनको हर बात पूछने के लिए अपने ऑफिसर्स के पास जाना नहीं पड़ता। कुछ बातों में कुछ अपने जो उनके रिलेटेड काम है, जो उनका अपना काम होता है, उनसे रिलेटेड वो डिसीजन ले सकते हैं। सो माय डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे HANERY FAYOL जी कहते हैं कि ना तो फुल सेंट्रलाइजेशन होना चाहिए और ना ही फुल डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए। मीन टू से कुछ पावर्स तो जो मेन इंपॉर्टेंट पावर्स हैं वो तो हमारे बड़े ऑफिसर्स के पास, सुपीरियर्स के पास फोकस होने चाहिए, और जो रूटीन काम से रिलेटेड पावर्स हैं वो अपने उस सुपीरियर को अपने एम्प्लॉयज़ के बीच में बांट देनी चाहिए, ताकि एम्प्लॉयज़ बार-बार या सबॉर्डिनेट बार-बार अपने ऑफिसर को अप्रोच ना करें, हर बात को पूछने में कुछ बातों का डिसीजन वो कर सकें जो रेगुलर नेचर की काम से रिलेटेड डिसीजन करने पड़ते हैं। मीन टू से सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए, ना तो बहुत ज़्यादा सेंट्रलाइजेशन होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए। अब इसका सबसे बड़ा पॉजिटिव इफेक्ट ये है, अब हम इसकी बात करेंगे पॉजिटिव और वायलेटिंग इफेक्ट की। पॉजिटिव इफेक्ट सबसे बड़ा ये है कि इससे जो सुपीरियर है उसका वर्कलोड क्या हो जाता है, वो कम हो जाता है, उसके प्रेशर्स, उसके ऊपर जो प्रेशर है काम का वो थोड़ा सा कम हो जाता है, और जब प्रेशर कम, काम का कम होगा तो वो कंपनी की प्रोग्रेस के लिए जो डिसीजंस लेने हैं वो डिसीजन वो बड़े आराम से ले पाएगा और अपने सबॉर्डिनेट्स को एनकरेज भी कर पाएगा। विद दिस इसके इसके वायलेटिंग इफेक्ट ये रहेंगे कि अगर सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन के बीच में एक, अ, बैलेंस नहीं क्रिएट किया जाता तो सबसे बड़ा इसका नुकसान जो ये रहेगा वो ये रहेगा कि जो एम्प्लॉय का, जो सुपीरियर का है उसके ऊपर वर्क प्रेशर बढ़ जाएगा और वो जो कंपनी की प्रोग्रेस के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे उनके ऊपर अपने ध्यान को फोकस कर ही नहीं पाएगा और रूटीन की एक्टिविटी के अंदर ही लगा रहेगा। So my dear students, centralisation and decentralisation के बीच में क्या होना चाहिए, एक बैलेंस होना चाहिए। इसके बाद हम आते हैं नाइन्थ पॉइंट पर, that is ninth principle of management पर, दैट इज स्केलर चेन। सबसे पहले करते हैं meaning of scalar chain. It refers to a formal line of authority and communication which moves from highest to the lowest rank in a straight line. मैं रिपीट कर रहा हूँ, it refers to a formal line of authority and communication which moves from highest to the lowest rank in a straight line. My dear students, आप बुक के अंदर देख सकते हो कि बुक के अंदर एक ट्रायंगल की शेप का एक स्केलर चेन बनाया गया है। इसका मतलब क्या है ट्रायंगल की शेप का, कि जब भी कोई ऑर्डर्स पास होंगे तो ऑटोमेटिकली बात है ऑर्डर्स जो ऊपर से सबसे पहले बड़े ऑफिसर्स के पास, फिर बड़े ऑफिसर्स उसके जूनियर के पास, फिर उस जूनियर से उससे जूनियर के पास, उससे जूनियर से उसके जूनियर के पास हमेशा ऑर्डर्स जाने चाहिए। एक प्रॉपरली एक फॉलो, जो सारा सिस्टम को फॉलो किया जाएगा, एक लाइन को फॉलो किया जाएगा, उस लाइन के अंदर सारे ऑर्डर्स पास होंगे। कोई भी किसी की अथॉरिटी को, कोई भी किसी की पावर्स को ओवर पार नहीं, ओवर, अ, आगे बढ़ के काम नहीं करेगा, उसकी अथॉरिटी को ओवर, अ, ओवर नहीं करके आगे, अ, मतलब कि बढ़ने की कोशिश नहीं करेगा। वो अपने जूनियर और सबऑर्डिनेट, जूनियर्स का और सीनियर्स का रिलेशनशिप वहाँ पर बना के रखेगा। इसी स्केलर चेन के ट्रायंगल के अंदर माय डियर स्टूडेंट्स आप बुक में देख रहे होंगे कि एक गैंग प्लैंक का कॉन्सेप्ट लिखा हुआ, गैंग प्लैंक। ये जो गैंग प्लैंक है वो स्केलर चेन के प्रिंसिपल को थोड़ा सा वॉयलेट करता है, तोड़ता है। इसका मतलब क्या है, कि जब भी कभी एमर, क्योंकि, अ, सॉरी मैं आपको बताता हूँ कि जो गैंग प्लैंक का जो कंसेप्ट है वो स्केलर चेन के कंसेप्ट को थोड़ा सा ब्रेक करता है। वो क्या बताता है कि स्केलर चेन हमें ये कह रहा है कि हमें एक ऑफिसर को एक, एक ऑफिसर को अगर उप-, दूसरे ऑफिसर तक पहुंचना है, तीसरे ऑफिसर तक पहुंचना है, तो वो अपने एक सी-, अपने ही अपने अपने इमीडिएट ऑफिसर से बात करेंगे, अपने ऑफिसर से बड़े ऑफिसर्स के बाद डायरेक्टली वो कॉन्टैक्ट नहीं करेंगे। लेकिन गैंग प्लैंक क्या कहता है कि अगर सिचुएशन जो है इमरजेंसी की है, अगर सिचुएशन जो अर्जेंसी की है, बहुत ज़्यादा अर्जेंट वर्क है और अगर इस स्केलर चेन को फॉलो करें तो हो सकता है कि कम्युनिकेशन होने में, बातचीत होने में टाइम लग जाए, मैसेज ही टाइम पर ना पहुँच पाए और अपॉर्चुनिटी क्या है हाथ से निकल जाएगी। उनको डाउट लगता है कि अपॉर्चुनिटी हमारे हाथ से निकल जाएगी। तो इस तरह की सिचुएशन में अपने आप को बचाने के लिए, ताकि कंपनी का नुकसान ना हो और ना हो, इस तरह की सिचुएशन के अंदर एक गैंग प्लैंक है जिसमें सेम रैंक के एम्प्लॉय आपस के अंदर बातचीत कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं by keeping inform to their seniors. अपने सीनियर्स को इन्फॉर्म करके वो अपने सेम रैंक के एम्प्लॉय एक दूसरे के साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं। This was all about the scalar chain, right. इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये रहेगा कि जो इन्फॉर्मेशन है उनका जो फ्लो है वो ऑर्डरली बनता, उनका फ्लो, एक इन्फॉर्मेशन का जो फ्लो है वो ऑर्डर में चलेगा, जूनियर देन उसका सीनियर देन उसका सीनियर देन उसका सीनियर। इसके अंदर जो दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा है, प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन बड़ी जल्दी मिलेगा। और तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा है कि superior authority and, uh, superior and junior के बीच में एक अच्छे रिलेशनशिप डेवलप हो पाएंगे। जूनियर और सुपीरियर के बीच में किसी भी तरह का कोई क्लैश क्रिएट नहीं होगा, राइट। अब आ जाते हैं हम इसके अंदर, नेक्स्ट आ जाते हैं order. Next tenth principle of management is order. अब ऑर्डर क्या है माय डियर स्टूडेंट्स? ऑर्डर का mean to say, According to this principle of order, a right person should be placed at the right job and a right thing should be placed at the right place. थोड़ा सा इसको मैं एलोबरेट करता हूँ। इनफैक्ट हर एक कंपनी के अंदर दो तरह की चीज़ें होती है, एक मटेरियल और एक ह्यूमन बींग्स। तो इन्होंने क्या कहा कि जो मटेरियल थिंग्स हैं हमारे पास, मटेरियल मतलब जो फिजिकल रिसोर्सेज हैं, उन सभी रिसोर्सेज के लिए एक प्रॉपर प्लेस होना चाहिए और हर चीज़, हर चीज़ अपने प्लेस पर मिलनी चाहिए। दूसरा पॉइंट इन्होंने क्या किया है, जो ह्यूमन बीइंग हमारी कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं, इसने क्या कहा कि हर, हर ह्यूमन बीइंग के लिए एक प्रॉपर प्लेस होना चाहिए और ह्यूमन, हर ह्यूमन बीइंग अपने उस प्रॉपर प्लेस के ऊपर मिलना भी चाहिए, राइट। ह्यूमन बीइंग के लिए भी वही बात बोली है और मटेरियल थिंग्स के लिए भी, जो फिजिकल रिसोर्सेज कंपनी के अंदर पड़े हैं उनके लिए भी सेम बात बोली कि हर चीज़ के लिए एक प्लेस हो और हर चीज़ अपने प्लेस पर मिले। सबसे उसका जो पॉजिटिव इफेक्ट रहेगा, सबसे बड़ा फ़ायदा ये रहेगा कि हम लोग ह्यूमन रिसोर्स को और मटेरियल रिसोर्स को ऑन टाइम इस्तेमाल कर पाएंगे, जब हमें जरूरत पड़ेगी उसका बेटर, बेटर यूटिलाइजेशन कर पाएंगे। हौच पौच की सिचुएशन क्रिएट नहीं होगी, डिसिप्लिन बेटर क्रिएट होगा और हमें सामान को, गुड्स को ढूंढने में टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। सबको पता है कि पर्टिकुलर चीज़ कहाँ पे मिलेगी या particular human being, particular officer हमें किस जगह पर मिलेगा। इसका सबसे बड़े बेनिफिट्स ये होते हैं हमारे को, ठीक है। इसका वॉलेटिंग इफेक्ट में क्या रहेगा, ये सभी जो बेनिफिट मैंने आपको बताए हैं ये सारे बेनिफिट्स हमें नहीं मिलेंगे अगर हम प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर फॉलो नहीं करेंगे।
होपफुली आपको एट्थ, नाइन्थ और टेंथ समझ में आ गया होगा। Now let us talk about the eleventh principle of management, that is equity. Equity. According to this principle, the manager should treat their subordinate as fairly as possible so that they develop a feeling of dedication for their work. इसका मतलब क्या है? इक्विटी का मतलब हिंदी में कहें तो समानता। हर एक ऑफिसर की ये ड्यूटी है, हर एक सुपीरियर की ड्यूटी है कि जो सबॉर्डिनेट उसके नीचे काम कर रहे हैं, जो उसके अंडर सबॉर्डिनेट काम कर रहे हैं, वो उन सबसे इक्वल बिहेवियर करे। किसी भी तरह की जेंडर बाइसनेस नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरह की पार्शियलिटी नहीं होना चाहिए। मैं एक फॉर एग्जांपल बताता हूँ। मान लो हमने एक ए और बी दो लेबरर लगा रखी है, ए लेबर ने 10 यूनिट प्रोड्यूस करी एक दिन के अंदर और बी लेबर ने 8 यूनिट प्रोड्यूस करी एक दिन के अंदर। तो बट नेचुरल है कि ए को ज़्यादा सैलरी, ए को ज़्यादा पैसे मिलने चाहिए और बी को पैसे कम मिलने चाहिए। लेकिन क्योंकि बी जो है वो सुपीरियर का रिश्तेदार है, जान पहचान वाला है, तो उसको भी अगर सुपीरियर ए जितने पैसे ही देता है तो बट नेचुरल है कि ए व्यक्ति के अंदर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आएगा, उसका डेडिकेशन कम होगा। मीन टू से ए और बी के साथ पार्शलिटी वाला बिहेवियर नहीं होना चाहिए, दोनों ने जितना काम किया उनको उतने ही पैसे मिलने चाहिए। इसी तरह कई बार कंपनी के अंदर मेल और फीमेल के बीच में एक डिफ्रेंशिएट क्रिएट हो जाता है कि कहीं कहीं की कई इंस्टीट्यूशन के अंदर जो ऑफिसर्स हैं वो मेल को सैलरी ज़्यादा देते हैं और उसी काम की सैलरी फीमेल अगर वहाँ पे वही वही काम कोई फीमेल कर रही है तो उसको सैलरी कम मिल रही है। तो this is definitely called gender biasness. कि इस तरह की बाइसनेस नहीं होनी चाहिए, हर एक के साथ इक्वल बिहेवियर होना चाहिए, रूल्स रेगुलेशन इक्वल होने चाहिए। Hopefully it is clear to all of you. इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा इक्विटी का कि जो लोग हमारे कंपनी में काम कर रहे हैं वो सेटिस्फाइड रहेंगे, उनका मोराल हाई रहेगा और फीलिंग ऑफ डेडिकेशन डेवलप होगी, फीलिंग ऑफ डिवोशन उनके दिमाग में, उनके मन में क्रिएट हो जाएगी। Next point is, next principle of management is stability of personnel. अब stability of personnel mean to say there should be a stability of tenure of the employee so that the work, so that the work continue efficiently. अब स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर क्या होता है, एक नया वर्ड आया, stability of tenure of the employee. इसका मतलब क्या है कि जो कंपनी के अंदर लोग काम कर रहे हैं, हम जिस भी व्यक्ति को कंपनी के अंदर काम कर, काम पे लगा रहे हैं, ड्यूटी दे रहे हैं, असाइनमेंट कर रहे हैं, अपॉइंटमेंट कर रहे हैं, वो व्यक्ति कोशिश करे कि जो एम्प्लॉय कंपनी के अंदर लगे हैं वो लंबे समय तक काम करें। इसका डेफिनेटली फ़ायदा कंपनी को ही होगा। अगर कोई एम्प्लॉय आया है और वो लंबे समय तक कंपनी के अंदर काम करता है तो कंपनी की उसको ट्रेनिंग देने के खर्चे कम हो जाएंगे, उसको <clears throat> ट्रेनिंग देने के खर्चे कम हो जाएंगे। वो व्यक्ति जब कंपनी से वेल, वेल फैमिलियर हो जाएगा तो कम से कम रिसोर्स को वेस्ट करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंटली कंपनी के, एफिशिएंटली अपने काम को परफॉर्म करेगा, एक्सपर्ट हो जाएगा और कंपनी को एक्सपर्ट, कंपनी को उसके लॉन्ग टर्म तक फ़ायदे मिलते रहेंगे। लेकिन अगर कोई व्यक्ति बार बार कंपनी छोड़ के जा रहा है, मान लो एक लगाया वो दो महीने बाद वो छोड़ के चला गया, फिर दूसरा लगाया वो दो महीने बाद छोड़ के चला गया, तीसरा लगाया फिर दो महीने बाद फिर वो छोड़ के चला गया, तो इससे क्या होता है कि कंपनी बार बार सिर्फ नए व्यक्ति को ट्रेनिंग करने में लगी रहेगी और कंपनी के आउटपुट के ऊपर इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। ठीक है, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है, इस, इस अगर किसी कंपनी के अंदर लंबे टाइम तक एम्प्लॉय काम करते हैं तो डेफिनेटली कंपनी के जो एक्सपेंसेस ऑन ट्रेनिंग है वो कम हो जाएंगे, कंपनी के अंदर स्किल वर्कर्स की, अ, क्वांटिटी बढ़ जाएगी, कंपनी की रेपुटेशन मार्केट के अंदर बढ़ जाएगी और एम्प्लॉय का कॉन्फिडेंस भी कंपनी के ऊपर बढ़ जाएगा। Next point is 13, initiative. According to these principles, employees in the organization must be given an opportunity in making and executing plan. एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एम्प्लॉयज़ को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए कि वो प्लान को बनाने में और प्लान को एग्जीक्यूट करने में उनको पूरी मौका मिलना चाहिए। इनिशिएटिव से मतलब पहल करने की क्षमता, मतलब क्या सिंपल सी बात की कि जिन लोगों ने प्लान को इम्प्लीमेंट करना है, तो जब प्लान, जिस भी प्लान को एक्टिविटी को इम्प्लीमेंट करना है, तो जिस भी एक्टिविटी को जब प्लान किया जा रहा है, एक्टिविटी डिसाइड करी जा रही है, तो जिन लोगों ने उसको एक्ट-, अ, इम्प्लीमेंट करना है उनकी भी वहाँ पर कंसेंट लेनी चाहिए, उनको भी उस प्लान को डिसाइड करते हुए, उन एक्टिविटी को फाइनलाइज करते हुए उनकी सहमति भी लेनी चाहिए। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये मिलेगा कि जो जिन लोगों ने उसको, अ, इम्प्लीमेंट करना है, जिस सिस्टम को, जिस प्लान को, उस सिस्टम, अ, को, को बनाने में जब वो हेल्प कर रहे हैं, जब वो साथ दे रहे हैं, तो उसको बेटर वे से इम्प्लीमेंट वो कंपनी के अंदर करेंगे। The first 14 point of 14 principles of management is called esprit de corps. अगर हम अदर वर्ड्स में कहें, that is called team spirit. Team spirit. According to this principle, a manager should continuously make efforts to develop a team spirit among the subordinates. Mean to say, जितने भी एम्प्लॉय कंपनी के अंदर काम करते हैं, सबऑर्डिनेट काम करते हैं कंपनी के अंदर, उनके अंदर एक feeling of team spirit develop करनी चाहिए। ये नहीं कि हर एक व्यक्ति सिर्फ अब ये कहे कि हाँ मेरे ही करने से कोई काम, मेरे ही काम करने से कंपनी सक्सेस हुई, नहीं। जब पूरी टीम मिलकर कंपनी की सक्सेस के लिए काम करती है तभी जाके कंपनी सक्सेस होती है। और इसके लिए बेसिक एक फंडामेंटल है, जब भी मैनेजर कोई काम करता है तो उसको हमेशा वी वर्ड का यूज़ करना चाहिए instead of, instead of I. For example, जैसे मैनेजर क्या, मैनेजर क्या कहता है, we will do this work, हम ये, उसको ये वर्ड बोलना चाहिए इंस्टेड ऑफ कि आई विल डू इट, कि मैं करता हूँ, ये नहीं। उसके क्या करना चाहिए, हम ये सब, हम ये काम मिलकर करेंगे, we will do this work, मतलब आई की जगह वी वर्ड का इस्तेमाल करेगा तो एक spirit of cooperation, spirit of team, team की स्पिरिट डेवलप हो जाएगी। इसका सबसे बड़ा फायदा ये रहेगा, पॉजिटिव इफेक्ट ये रहेगा कि जितने भी सबॉर्डिनेट कंपनी में काम करते हैं उन सभी के बीच में एक टीम स्पिरिट, टीम स्पिरिट की फीलिंग डेवलप हो जाएगी। आ, हमारे जो ऑब्जेक्टिव हैं वो अचीव करने आसान हो जाएंगे और सभी एम्प्लॉयज़ के बीच में एक अच्छे रिलेशनशिप डेवलप हो जाएंगे। तो माय डियर स्टूडेंट्स, यहाँ इस वीडियो के साथ ही आपके जो 14 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट थे वो कंप्लीट होते हैं। हमने, आ, यहाँ तक हमारे 14 प्रिंसिपल्स कंप्लीट होते हैं। होपफुली ये 14 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट आपको समझ में भी आए होंगे और अच्छे भी लगे होंगे। At last I thanks to all of you.